नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक लोटा जल की, और वो जल आपको कांवर यात्रा का फल देगा। जी हाँ दोस्तों, ये सच है, हर कोई तो कांवर यात्रा कर नहीं सकता। बहुत बार ऐसा भी होता है, आपने गछी है, हम कांवर यात्रा करेंगे, कांवर लेकर जल अर्पित करेंगे, लेकिन कभी-कभी होता क्या है, किसी कारण से आप नहीं कर पाते हैं। तब ऐसे में कोई और भी आपके बदले में कर सकता है, या आप अपने पास के, अब आपके घर के पास जो भी शिवालय है वहाँ पर कर सकते हैं। कैसे, ये हम आपको बतलाएंगे। साथ ही ये भी बतलाएंगे, आप, आपने गश्ती नहीं की है, मन्नत नहीं मांगी है, फिर भी आप इस कांवर यात्रा में शामिल हो सकते हैं, यानी कर सकते हैं। चलिए हम बता, आपको बता दें, यहाँ पर करना क्या है, आपके घर के पास जो भी शिवालय है आप वहीं पे ऐसा करेंगे। एक लोटा जल, अच्छा होगा कि आप गंगा जल ले लें या फिर किसी नदी, पवित्र नदी सरोवर का जल लें। अपने घर से ही जल ले जाइएगा और पैदल जाइएगा, नंगे पैर। अगर दूर है तो आप जिस भी चीज़ से जाते हैं पर चप्पल यूज मत कीजिएगा। और कोशिश कीजिएगा आपने जो कपड़े पहने हैं वो पीला हो या फिर गेरुआ रंग का हो। और अगर सोमवार के दिन ये करते हैं तो विशेष फायदे होंगे। वैसे आप पूरे सावन के महीने में कभी भी कर सकते हैं। सुबह नहा लें, इसके बाद शिव जी के मंदिर में जाइए। एक लोटा जल घर से भरकर लेकर जाना है और इस जल को हाथ में लेके ही शिव मंदिर की 27 बार परिक्रमा करें। हाथ में ये जल आपके लोटे में रहेगा। इसके बाद वो जो जल है वहीं पर शिवालय में, मंदिर में, शिवलिंग पर अर्पित करें। लेकिन पूरा जल आपको अर्पित नहीं करना है, थोड़ा सा बचा लेना है लोटे में। और ये जो आप परिक्रमा कीजिएगा, नंगे पांव करना है, एकदम याद रखिएगा। और दूसरी बात, ये जो आपके लोटे में थोड़ा सा जल बचा हुआ है ना, उसे आप घर ले आइए और घर के कोने कोने में छिड़क दें। जितने भी आपके परिवार के सदस्य हैं सबके माथे पे थोड़े थोड़े डाल दें। अगर ये परिक्रमा आप सावन के सोमवार के दिन करते हैं तो आपका जो मनोकामना है वो हाथों हाथ पूरी होगी और इसका सबसे ज़्यादा और सबसे अधिक फल भी मिलेगा। शिव मंदिर की परिक्रमा करने से वही फल प्राप्त होता है जो कांवर यात्रा का फल प्राप्त होता है। और जब शिवलिंग पर आप जल अर्पित करेंगे तब आपकी मनोकामनाएं भी पूरी होंगी और आपकी समस्याएं भी दूर होंगी। और जब आप ये परिक्रमा करेंगे उस समय नमः शिवाय अगर खुद के लिए कर रहे हैं तो नमः शिवाय का जप कीजिएगा, और अगर किसी और की मन्नत पूरी करने के लिए आप कर रहे हैं तब ऐसे में ओम नमः शिवाय का जप कीजिएगा। अनवरत जप करते जाइए, ये नहीं कि बातें कर रहे हैं, यात्रा कर रहे हैं, ऐसा मत कीजिएगा। बिल्कुल शिव जी के शरण में आ जाइए, नमः शिवाय नमः शिवाय जप करते हुए 27 परिक्रमा कीजिए।
फिर देखिए जीवन में क्या चमत्कार होती है। हमने जो उपाय कहा है आप ज़रूर कीजिए। चार सोमवार हैं इस बार के, इस सावन के महीने में आप कोई भी एक सोमवार को कर सकते हैं या पूरे चार सोमवार कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप चाहें तो रोज़ कर सकते हैं, इससे ज़्यादा अच्छा तो कुछ हो ही नहीं सकता है। तो उम्मीद है शिव जी को आप प्रसन्न करने में कामयाब रहेंगे और ये ज़रूर करेंगे। पूरे परिवार के साथ कीजिए, मज़ा आएगा, बहुत अच्छा लगेगा। शिव में रम जाइए, जो शिव है वो सर्वज्ञ है। सारी चिंताएं, सारी तकलीफों को आप हमसे हमेशा ही कमेंट करते हैं ना, बहुत तकलीफ है, तो अब भूल जाइएगा, तकलीफ नहीं होगी अब। बस जो हमने कहा सत्ताईस परिक्रमा जरूर कीजिए। फिलहाल हम आपसे विदा लेते हैं। अगर वीडियो पसंद आता है, वीडियो से लाभ होता है तो लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद। हर हर MAHADEV. फिर मिलेंगे।